सफ़ा नंबर एक सो उन्नीस सबख उन्नीस नजम एक गाए और बकरी नजम निगार अल्लामा इकबाल किसी नदी के पास एक बकरी चरते चरते कहीं से आ निकली जब टहर कर इधर उधर देखा पास एक गाए को खड़े पाया पहले जुक कर उसे सलाम किया फिर सलीके से यूं कलाम किया क्यूं बड़ी भी मिजाज कैसे हैं गाए बोली के खेर अच्छे हैं कट रही है बुरी भली अपनी है मुसीबत में जिंदगी अपनी सफ़ा नंबर एक सो बीस आदमी से कोई भला ना करे इस से पाला पड़े खुदा ना करे दूद कम दूँ तो बड़बडाता है हूं जो दूबली तो बेच खाता है इसके बच्चों को पालती हूं मैं दूद से जान डालती हूं मैं सुनके बकरी ये माजरा सारा बोली ऐसा गिला नहीं अच्छा ये चरागा ये ठंडी ठंडी हवा ये हरी खास और ये साया ये मजे आदमी के दम से हैं लुथ्फ सारे उसी के दम से हैं गद्र आराम की अगर समझो आदमी का कभी गिला ना करो गाए सुनकर ये बात शर्माई आदमी के गिले से पच्चताई दिल में पर्खा भला बुरा उसने और कुछ सूच कर कहा उसने यूं तो छोटी है जात बकरी की दिल को लगती है बात बकरी की नजम निगार अल्लामा इकवाल एक लव्ज और मानी चरना जानवरों का घास या चारा खाना मिजाच तबियत सफा नंबर एक सो इकीस गिला शिकायत चरागा चरने की जगा उसे चरागा भी कहते हैं लुट्फ मजा गद्र एहमियत कीमत कलाम बात करना दो गोर कीजिए नजम में गाए और बकरी की गुफटगू से ये नतीजा निकलता है कि इनसान अगर जानवरों से काम लेता है तो वो उनकी देखभाल और आराम के सामान भी करता है अकलमंद सिर्फ बड़े ही नहीं छोटे भी हो सकते हैं तीन सोचिए, बताईए और लिखिए अलिफ बकरी चरते चरते कहां निकलाई बे बकरी ने गाए से क्या सवाल किया जीम गाए ने इनसान की किन बुराईयों का जिक्र किया है डाल बकरी ने गाए को किस तरह तसल्ली दी हे आखिर में गाए ने क्या कहा सफ़ा नंबर 122 चार इन मिसरों को इशारे के मताबिक सही तर्तीब से खाली जगा में लिखिए अलिफ दूद कम दूँ तो बढ़ बढ़ाता है लुद्फ सारे उसी के दम से है बे ये मजे आदमी के दम से है और कुछ सोच कर कहा उसने जीम गाए सुनकर ये बात शर्माई हूँ जो दूबली तो बेच खाता है दाल दिल में पर्खा भला बुरा उसने है मुसीबत में जिंदिगी अपनी हे कट रही है बुरी भली अपनी आदमी के गिले से पच्चताई यहां मिसाल के तौर पर दूद कम दूँ तो बढ़ बढ़ाता है मिसरे को हूँ जो दूबली तो बेच खाता है मिसरे से मिलाया गया है पांच यहां चंद हुरूफ लिखे हुए हैं जिनके बीच का हर्फ गायब है वहां कोई ऐसा मौजू हर्फ लिखिए जिससे दोनों तरफ से पढ़ने में दो मुख्तलिफ बामानी अलफाज बन जाएं मिसाल नून अलिफ काफ सीधी तर्तीब नाक उल्टी तर्तीब कान अलिफ ते खाली जगह रे बे बे खाली जगह ते जीम लाम खाली जगह गाफ दाल बे खाली जगह नून हे शीन खाली जगह लाम वाउ जे खाली जगह रे सफा नंबर एक सो तेईस छे दिये हुए लवजों से जुमले बनाईए नदी गाए आदमी बकरी जिंदगी साथ इन लवजों से मुजकर और मौनिस अलग-अलग लिखिए आराम बकरी दिल गाए कलाम मिजाज मुसीबत जिंदगी बच्चा जान माजरा गिला घास दम दुबली चरागा आठ ये अलफाज जिन मिस्रों में इस्तेमाल हुए हैं उन मिस्रों को लिखिए शर्माई कद्र पर्खा लुट्फ नौ यहां दिये गए मिस्रों के लवजों को सही तर्तीब से लिखिए अलिफ पाया गाए इक को खड़े पास बे कोई भला आदमी से करे न जीम इसको पालती के हूँ बच्चों में दाल और ये हरी घास ये साया सफ़ा नंबर एक सो चौबीस दस बलन दावास से पढ़िए और खुशखत लिखिए नदी जुकर सरीका ठंडी पच्चताई जुकर